Hi guys, hello and welcome back to my channel love beauty on duty. Friends, आज के वीडियो में हम बात करेंगे एक बहुत ही इंफॉर्मेटिव टॉपिक पर। उल्टी मतली होना, नॉजिया, वॉमिटिंग या मॉर्निंग सिकनेस भी जिसको कहते हैं, प्रेग्नेंट होने की एक बहुत ही अर्ली सिम्टम है और ज़्यादातर महिलाओं में ये सिम्टम अपीयर होती है। उल्टी मतली होती है pregnancy के शुरुआती दिनों में, लेकिन अगर उल्टी मतली ज़्यादा हो तो क्या पता लगाया जा सकता है कि पेट में लड़का होगा या लड़की, और अगर आपको उल्टी मतली बहुत ज़्यादा होती है तो फिर आपको करना क्या है, इन्हीं चीज़ों पर बात करेंगे आज की इस वीडियो में। तो चलिए बिना देरी किए वीडियो शुरू कर लेते हैं। शुरू के तीन माह में उल्टी मतली का ज़्यादा होना, चक्कर आना, दिल मतलाना, अगर ये सिम्टम ज़्यादा है तो कुछ लोगों का यह मानना है कि ये लड़की पैदा होने की सिम्टम है। और अगर pregnancy के शुरुआती दिनों में आपको उल्टी मतली बहुत कम होती है, नोजिया वॉमिटिंग नहीं होती, तो यह लड़का पैदा होने की सिम्टम है। यह मिथ है या लोगों का बिलीव है और इसके पीछे का सच क्या है यह भी जानते हैं। या कुछ लोग ये भी कहते हैं कि अगर किसी महिला को pregnancy होने के बाद नोजिया वॉमिटिंग यानी कि उल्टी मतली थ्रू आउट pregnancy जारी रहती है, क्योंकि नॉर्मली ऐसा होता है कि प्रेग्नेंट होने के बाद जो शुरू के तीन महीने होते हैं उसमें महिलाओं को उल्टी मतली ज़्यादा होती है और फिर जैसे जैसे टाइम गुजरता है तो उल्टी मतली की शिकायत कम होती जाती है। लेकिन कुछ लोगों का ये मानना है कि अगर उल्टी मतली थ्रू आउट pregnancy रहे, नौ महीने तक होती रहे, तो इसका मतलब है कि पेट में लड़की होगी, बेबी गर्ल आपके यहाँ पैदा होगी। एक्चुअली pregnancy में नोजिया वॉमिटिंग, उल्टी मतली या मॉर्निंग सिकनेस होती है एचसीजी हार्मोन की वजह से। जब आपका बेबी यूट्रस में बच्चेदानी की दीवार के साथ जुड़ जाता है, प्लेसेंटा वहाँ पे डेवलप हो जाता है, तो वहाँ से फिर यह हार्मोन एचसीजी बनना शुरू होता है। और जैसे जैसे प्लेसेंटा ग्रो करता है, एचसीजी का हार्मोन आपके ब्लड में ज़्यादा होता जाता है और प्लेसेंटा भी पूरी ग्रोथ पहले तीन माह में होती है। तो जैसे ही एचसीजी हार्मोन आपके ब्लड के अंदर बढ़ता है तो फिर यूरिन के अंदर भी आना शुरू हो जाता है और इसी से हम pregnancy टेस्ट करते हैं। लेकिन जो एचसीजी हार्मोन है एकदम से जब यह आपके बॉडी के अंदर ज़्यादा होता है, हार्मोन्स का इम्बैलेंस हो जाता है महिलाओं में, जिसकी वजह से उल्टी मतली आपको बहुत ज़्यादा होती है। साइंटिफिक रिसर्च इस चीज़ को तो मानती है कि एचसीजी हार्मोन ज़्यादा होने की वजह से महिलाओं को उल्टी मतली ज़्यादा होती है, लेकिन अभी तक कोई ऐसा साइंटिफिक प्रूफ नहीं है कि अगर एचसीजी हार्मोन ज़्यादा बनेगा जिन महिलाओं के अंदर तो उनके यहाँ लड़की पैदा होगी या उल्टी मतली ज़्यादा होगी तो लड़की पैदा होगी। लेकिन कुछ स्टडीज़ की गई, कुछ डाटा इकट्ठा किया गया प्रेग्नेंट महिलाओं से, ऐसे समझ ले कि सौ ऐसी महिलाओं को सेलेक्ट किया गया जिनके अंदर उल्टी मतली बहुत ज़्यादा होती थी और फिर उनको ऑब्जर्व किया गया, तो ऐसी महिलाओं में साठ से लेकर सत्तर परसेंट महिलाओं में बेबी गर्ल पैदा हुई, यानी कि लड़की पैदा हुई। तो इसी रिसर्च पर बेस्ड ये फार्मूला लोगों ने यह तय कर लिया कि जिन महिलाओं को pregnancy में उल्टी मतली ज़्यादा होती है तो वो बेबी गर्ल यानी लड़की को जन्म देगी और जिनके उल्टी मतली कम होती है उनके यहाँ baby boy पैदा होगा।
और अगर आपको pregnancy के दौरान या pregnancy के शुरुआती दिनों में नौजिया, वॉमिटिंग या उल्टी मतली बहुत ज़्यादा होती है, जिसकी वजह से आप परेशान हैं कि कहीं आपके बेबी को न्यूट्रिशन भी सही तरह से मिल रही है या नहीं, आपकी अपनी न्यूट्रिशन भी डिस्टर्ब हो रही है, तो इसके लिए आपको करना यह चाहिए कि सुबह जब अर्ली मॉर्निंग आप उठे तो एकदम से अपने बेड से ना उठे, पहले कुछ देर आप बैठे, क्योंकि जब अर्ली pregnancy होती है तो आपको वीकनेस होती है, एचबी भी आपका ड्रॉप कर रहा होता है और ब्लड प्रेशर भी लो होता है, pregnancy की हार्मोन्स डिस्टर्ब होते हैं, एकदम से आप खड़ी होती है तो चक्कर और उल्टी मतली की शिकायत ज़्यादा हो सकती है। और दूसरी जो चीज़ है, बेड से उतरने से पहले अपने बेड साइड पे रात को कोई टोस्ट या बिस्कुट वगैरह रखें। एक या दो बिस्कुट टोस्ट आप बेड से उतरने से पहले ले लें। एसिडिटी जो आपके स्टमक के अंदर कम होगी इससे, और उल्टे मतली की शिकायत भी कम होगी। और baby boy होगा या बेबी गर्ल होगा कंफर्म आपको कैसा पता चले, इसके लिए आप अपना एक अल्ट्रासाउंड करवा सकती हैं। और कब करवाना चाहिए जेंडर प्रेडिक्शन के लिए अल्ट्रासाउंड 18 वीक्स से लेकर 22 वीक्स के बीच अगर आप अल्ट्रासाउंड करवाती है तो आपको पता चल जाएगा कि baby boy है या बेबी गर्ल। अगर अर्ली करवाती है 18 वीक्स से या 19 वीक्स में तो एक्यूरेसी थोड़ी कम होगी, लेकिन अगर आप 22 वीक्स में जाकर करवाती है तो एक्यूरेसी आपको ज़्यादा होगी, कंफर्म पता चल जाएगा कि baby boy है या बेबी गर्ल। तो फ्रेंड्स बस यही था मेरा आज का वीडियो। आई होपफुली मेरा आज का वीडियो आप लोगों के लिए यूजफुल रहेगा। सो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।